नमस्कार दोस्तों, मैं Lalita Agarwal PSSM blessings audio team Kolkata से बोल रही हूँ। पिछले ऑडियो में हमने जाना कि ज्ञान के छात्रों को किस तरह के प्रयास करने चाहिए। ऑडियो नंबर 170 में हम इसके आगे जानते हैं। TorKom जी बताते हैं कि विस्डम का छात्र अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है और अगर वह असफल भी हो जाता है तो छोड़ता नहीं है। वह थोड़ी और कोशिश करता है जब तक कि अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच जाता। हमारे भीतर प्रकाश, प्रेम और ऊर्जा के बहुत सारे रिसोर्सेस हैं। वे निष्क्रिय हैं और सदियों तक निष्क्रिय रहते हैं। उन्हें एक्टिवेट किया जा सकता है, लेकिन इस ऊर्जा, प्रकाश और प्रेम को स्वयं के प्रयासों द्वारा ही यूज किया जा सकता है। स्वयं के प्रयास का अर्थ है कुछ खास चीज़ें। पहली, आप जो हैं उससे कभी भी संतुष्ट मत होइए। दूसरा, इंसानियत के लिए आप जो सेवा दे रहे हैं उससे कभी भी सेटिस्फाइड मत होइए। तीसरा, जो ज्ञान आपके पास है उससे भी कभी भी संतुष्ट मत रहिए। चौथा, हायर आइडियाज़, विजन्स और डायमेंशंस के साथ आपका जो संपर्क है उसके साथ भी कभी भी सेटिस्फाइड मत होइए। पांचवा, जिस तरह से आप अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश कर रहे हैं उससे कभी भी सेटिस्फाइड मत होइए। छठा, ज़्यादा कोशिश करिए और नए उत्साह के साथ सेल्फ परफेक्शन और सर्विस के लिए अपने प्लान्स रिकॉग्नाइज करिए। सातवां, उपदेशों से जो ज्ञान आपको प्राप्त हुआ है उसे यूज करने में नए तरीके और नए स्तर खोजिए। मनुष्य के स्वभाव को परिवर्तित करना कोई सहज काम नहीं है। इसके लिए लगातार प्रयासों, माइंड की क्लैरिटी और भावनाओं की स्थिरता की ज़रूरत है। इंसानियत के लिए आपकी सेवा लगातार इम्प्रूव करनी चाहिए। इस इम्प्रूवमेंट के अंत तक आप कभी भी नहीं पहुंच सकते। आपको अपने स्वयं के प्रयासों की शक्ति को हमेशा एक्टिव रहना होगा। एक इंसान के सृजनशीलता की शक्ति कभी खत्म नहीं होती। इन्फिनिटी आपका इंतज़ार कर रही है। आप हमेशा ही पहले से कहीं अधिक सुंदर चीज़ का निर्माण कर सकते हैं। इंसानियत के महान शिक्षकों के उपदेशों में स्वयं के परिश्रम का विचार निहित है।
एक इंसान दूसरों के कंधों कंधों पर कभी भी प्रगति नहीं कर सकता, चाहे वे दूसरे लोग कितनी ही तेज गति से क्यों न दौड़े। प्रगति इंसान के स्वयं के प्रयासों पर निर्भर है। लगातार श्रम कर अपने भविष्य का निर्माण करिए। हम विशुद्ध और स्पष्ट ज्ञान को देने की कोशिश कर रहे हैं। हम क्राइस्ट की आत्मा को, उनके ज्ञान को फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। हम सौंदर्य, अच्छाई, सत्य और आध्यात्मिक आनंद पर जोर देना चाहते हैं। हम सेवा, स्वास्थ्य और हारमोनी पर जोर देना चाहते हैं। हम अपने पाठकों की संख्या बढ़ाना चाहते हैं। यह चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। हम एक नए चैप्टर की शुरुआत करते हैं, जिसका नाम है टू मच वर्क, यानी बहुत ज़्यादा काम। लोग बोलते हैं टॉरकोम सिखाना बहुत ज़्यादा काम है। लोग यह सोचकर चिंता करते रहते हैं कि जीवन बहुत छोटा है, जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा हैं और ज्ञान की किताबें बहुत ज़्यादा हैं, क्या करें? बेहतर है कि आप लाइफ को एंजॉय करें और सिर्फ एक बेहतर इंसान बनने की कोशिश करिए। इस तरह के विचारों का आपके जीवन पर विनाशकारी प्रभाव होता है। सबसे पहली बात तो यह है कि हमारे पास ध्यान और अध्ययन के लिए बहुत सारा समय है, बशर्ते हम अपनी ऊर्जा और समय को अनावश्यक कामों में बर्बाद न करें। दूसरी बात यह कि हमें रियलाइज़ करना होगा कि हमारा जीवन एक दीर्घ जीवन का एक दिन है। ऐसे दिन होते हैं जब आप बीज बोते हैं, वो दिन होते हैं जब आप श्रम करते हैं, कुछ ऐसे दिन होते हैं जब आप आराम करते हैं, और वो दिन भी होते हैं जब आप शेयर करते हैं। यह बहुत दुख की बात है कि आप एक जीवन के लिए जिएं। कल्पना करिए भविष्य में कितने जीवन आपका इंतज़ार कर रहे हैं। भविष्य में अच्छा जीवन जीने के लिए जो कुछ भी आवश्यक है, क्या उससे आपको इक्विप करने की ज़रूरत नहीं है? यह बहुत आश्चर्य की बात है कि हमारे रोज़मर्रा के कर्तव्य और जिम्मेदारियां ज्ञान के बाहर हैं, ज्ञान से अछूती हैं। ज्ञान हमारे कर्तव्यों, जिम्मेदारियों और श्रम के बाहर या परे नहीं है। यह हम जो जानते हैं, महसूस करते हैं और करते हैं, उसी की अभिव्यक्ति है। ज्ञान हमें गहराई से और बेहतर रूप से जानने में हमारी मदद करता है।
ज्ञान हमारी भावनाओं और संबंधों को शुद्ध करता है। ज्ञान हमारे कर्मों का नेतृत्व करता है। हमारे विचार, भावनाएँ, शब्द और कार्य हम जो हैं और जो जानते हैं, उसी का प्रूफ है। ज्ञान हमारे जलाशय को भरता है और हमें जिस तरह की आवश्यकता होती है, उसी तरह हम ज्ञान का उपयोग करते हैं। कभी भी ऐसा मत सोचिए कि ज्ञान को लेना समय की बर्बादी है। इसके विरुद्ध ज्ञान के लिए दिया हुआ हर एक मिनट स्वास्थ्य, सुख, आनंद, सफलता और समाधि में बदल जाता है। अगर आपके पास्ट कर्मा भी आपको हिट करते हैं तो यह ज्ञान ही है जो आपको ऊपर उठाता है। अगर आप ज्ञान को लेने में अपना हृदय उड़ेल दें तो कोई भी चीज़ आपकी प्रगति को रोक नहीं सकती। कुछ धारणाएँ हैं कि ज्ञान बहुत तरह का होता है। यह एक बड़ी बीमारी है। ज्ञान सिर्फ़ एक ही है और एक ही ज्ञान की हज़ार तरह की व्याख्या है। इंटरप्रिटेशंस मुख्य ज्ञान नहीं कहलाता। उन्हें व्यक्तिगत दृष्टिकोण या अनुभव कहना चाहिए। याद रखिए कि दृष्टिकोण और अनुभव आपके अस्तित्व के स्तर के अनुसार बदलते हैं। एक शिष्य के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण परीक्षा है कि वह सही ज्ञान को खोजे। अगर वह विभिन्न स्तर, रंगों, इंटरप्रिटेशंस और रंगों के पीछे या आकार के पीछे भाग रहा है तो उसे आत्मा का संपर्क कभी नहीं मिल पाएगा। सिर्फ़ सही ज्ञान ही आत्मा से संपर्क करने का अवसर देता है। अगर एक छात्र को सही ज्ञान नहीं मिल पाता तो इसका अर्थ यह है कि अभी वह इसके लिए तैयार नहीं है, या उसके कर्म अभी वैसे नहीं हुए हैं कि उसे सही ज्ञान मिल सके। इसलिए उसे बंजर मरुभूमियों में, जीवन की अनावश्यक चीज़ों में समय बर्बाद करते हुए भटकना ही पड़ेगा। जब तक लोगों का एक स्तर नहीं हो सकता, वे अच्छे नहीं हो सकते। ज्ञान उन्हें स्तर देता है। वह स्तर नहीं जो अलगाववादी इंटरेस्ट पर टिका हुआ है, बल्कि ऐसा स्तर जो उसे परफेक्शन की राह पर चलने के लिए चैलेंज करता है। जैसे ही आप कल के बारे में सोचते हैं, नेक्स्ट ईयर के बारे में सोचते हैं, आप अपने होराइजन का विस्तार करते हैं। आप अपने आने वाले जीवन के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। अक्सर आप कल स्वस्थ होना चाहते हैं, आने वाले साल में स्वस्थ होना चाहते हैं, लेकिन आने वाले दूसरे जीवन या लाइफ्स के बारे में क्या? जैसे रोज के जीवन की कुछ आवश्यकताएँ हैं, उसी तरह लंबे जीवन की, भविष्य के जीवन के लिए भी कुछ आवश्यकताएँ हैं।
आज के लिए इतना ही। अगले ऑडियो में हम इसी घटना को और विस्तार से जानेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। आप सभी का बहुत बहुत आभार। आपका दिन शुभ हो।